तो इसको अच्छी प्रकार से वीडियो को अंत तक देखना और इसको समझना। मानचित्र कौशल में देखिए, निम्नलिखित की मानचित्र की सहायता से पहचान कीजिए, यानी कि जो बिंदु दिए गए हैं इनको हमने भारत के मानचित्र पर दिखाना है। पहले मैं इन क्वेश्चनों को, ये जो मानचित्र कार्य के जो प्रश्न है जो पूछे गए हैं, इनको मोटा मोटा आपको समझा देता हूँ, फिर मानचित्र के ऊपर इनको मैं दिखाऊंगा, उसको अच्छी प्रकार से नोट कर लेना। एक खाली मानचित्र लेकर के उसको नोट कर सकते हो। इसमें देखिए, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह। तो अरब सागर में लक्षद्वीप समूह है और बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार द्वीप समूह स्थित हैं। तो आपने इस प्रकार इनको ध्यान से देखना है कि अरब सागर में लक्षद्वीप समूह है और बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार द्वीप समूह स्थित हैं, जो हम मानचित्र पर आपको दिखाएंगे। सेकंड पूछा है, भारतीय उपमहाद्वीप किन देशों से मिलकर बनता है? जब अंतरिक्ष से देखा जाता है तो भारत जो है एक उपमहाद्वीप की तरह दिखाई देता है और इस उपमहाद्वीप में पांच देश मुख्य रूप से हैं। इन पांच देशों में पाकिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश इसमें आते हैं। तो इसमें पांच देश हम दिखाएंगे मानचित्र के ऊपर। अगला जो प्रश्न पूछा गया है मानचित्र में, कर्क रेखा कौन कौन से राज्यों से गुजरती है? तो कर्क रेखा जो है भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। ये आठ राज्य मैं आपको बता देता हूँ। पश्चिम से हम पूर्व की ओर चलते हैं, सीक्वेंस में ये आठ राज्य हैं। गुजरात है, फिर राजस्थान है, फिर मध्य प्रदेश है, फिर छत्तीसगढ़ है, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। यानी कि ये आठ राज्य हैं, ये कर्क रेखा के ऊपर स्थित हैं। ये जो आठ राज्य हैं इसके लिए मैंने एक ट्रिक भी बना रखी है, G R M C J P M T, G R M C J P M T. G से गुजरात, जी आर से राजस्थान, एम से मध्य प्रदेश, सी से छत्तीसगढ़, जे से झारखंड, पी से पश्चिमी बंगाल, मिजोरम और त्रिपुरा हैं। कर्क रेखा यहाँ से गुजरती है। अगला प्रश्न है मानचित्र में देखिए, भारतीय मुख्य भूभाग का दक्षिणतम शीर्ष बिंदु क्या है? तो भारतीय जो उपमहाद्वीप है उसका जो दक्षिणतम शीर्ष बिंदु है इंदिरा बिंदु, इंदिरा पॉइंट। कौन सा है? इंदिरा पॉइंट। ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर स्थित है। अगला मानचित्र कार्य में देखिए क्या है, भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश बताएं। तो भारत का सबसे जो उत्तरी अक्षांश है वो सैंतीस डिग्री छः मिनट है। सैंतीस डिग्री छः मिनट भारत का उत्तरी अक्षांश है। अगला जो मानचित्र बिंदु पूछा है सिक्स नंबर पर, अंशों में भारत के मुख्य भूभाग का दक्षिणी अक्षांश क्या है? तो दक्षिणी जो अक्षांश है भारत का वो आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश है। उत्तरी लिखना जरूरी है, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश, क्योंकि भारत उत्तरी गोलार्ध में है, जिस कारण से जो भारत के जो अंश हैं, जो अक्षांश हैं, वो सभी उत्तरी हैं।
अगला प्रश्न पूछा है, भारत का सबसे पूर्वी और पश्चिमी देशांतर बताना है। तो भारत का सबसे पूर्वी जो अरुणाचल प्रदेश से स्पर्श होकर के गुजरता है वो सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट है, और पश्चिम में जो भारत के जो गुजरात गुजरात से गुजरता है जो देशांतर रेखा वो अड़सठ डिग्री सात मिनट है। तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर के सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक हमारा देशांतरीय विस्तार है। ये नोट कर लेना है कि ये जो देशांतर विस्तार है ये सारा पूर्व पूर्वी देशांतरीय विस्तार है। यहाँ पूर्वी लिखा जाएगा, ये आपने नोट कर लेना है, क्योंकि प्रधान देशांतर रेखा जो ग्रीनविच रेखा है उसके पूर्व में भारत पड़ता है, जिस कारण से पूर्वी देशांतर लिखना पड़ता है, लिखा जाता है। सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है, सबसे लंबी जो तटरेखा है वो गुजरात की है। गुजरात की जो तटरेखा है वो सबसे लंबी है। अगला प्रश्न पूछा है मानचित्र में नाइन्थ क्वेश्चन जो है, भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल संधि, जो भारत और श्रीलंका है उसको जो अलग करती है जल संधि वो पाक जल संधि है। पाक जल संधि, एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ, जो जल संधि होती है वो स्थल को स्थल से अलग कर देती है और जल को जल से जोड़ देती है, उसी को जल संधि कहते हैं। तो जो पाक जल संधि है वो भारत और श्रीलंका को अलग कर देती है, इनके बीच में पानी का जो भाग है वो पाक जल संधि के नाम से जाना जाता है। अगला पूछा गया है मानचित्र में, देखिए भारत के केंद्र शासित क्षेत्र, भारत के जो केंद्र शासित क्षेत्र हैं, आज भारत में आठ केंद्र शासित क्षेत्र हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसमें मैं आपको बता देता हूँ, ऊपर से चलते हैं। देखिए लद्दाख है, लद्दाख है जम्मू कश्मीर, लद्दाख एक नंबर पर लद्दाख, फिर जम्मू कश्मीर है, दिल्ली नंबर तीन पर क्या है, दिल्ली है, फिर चार नंबर पर है चंडीगढ़ है, फिर पांडिचेरी है, फिर कौन सा है, पांडिचेरी है, फिर दमन और द्वीप, दमन और द्वीप व दादरा नगर हवेली ये इकट्ठा कर दिया गया है और अब एक ही नाम दिया गया है, दमन और द्वीप एवं दादरा व नगर हवेली। फिर है लक्षद्वीप, अगला जो केंद्र शासित क्षेत्र है वो लक्षद्वीप है जो अरब सागर में है। फिर है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। इस प्रकार आठ केंद्र शासित क्षेत्र हैं भारत में। ये मैंने आपको मानचित्र समझा दिए हैं, लेकिन दिखाने का जो कार्य है वह अभी आगे देखो, वीडियो को अंत तक देखो। अब मैं इनको मानचित्र के ऊपर दिखाता हूँ। चलते हैं हम मानचित्र की ओर। और वीडियो आपको यदि अच्छी लग रही है तो इसको लाइक कर दीजिए और अपने जो साथी हैं, अपने गुरुजन हैं और जो रिश्तेदार हैं उनको इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी कुछ कल्याण हो सके, भला हो सकता है। आप Lecturer Mukesh Raj यूट्यूब पर बने रहें, इसमें ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए मैं बनाता हूँ। देखिए बच्चों, पूछा गया है लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह। देखिए ये लक्षद्वीप समूह है, ये लक्षद्वीप समूह है, ये दिखाई दे रहे हैं आपको, मैंने यहाँ पर लिख दिया है लक्षद्वीप। ये जो लक्षद्वीप समूह है ये अरब सागर में स्थित हैं। केरल जो स्टेट है, देखिए केरल राज्य है, इसके पश्चिम में है लक्षद्वीप समूह। दूसरी तरफ आइए, ये बंगाल की खाड़ी है। ये जो बंगाल की खाड़ी है इसमें जो हमारे द्वीप समूह हैं ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। यहाँ आपने अंडमान निकोबार द्वीप समूह लिख देना है। तो इस प्रकार आप अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप समूह, इनको आप पहचान सकते हो। ये लक्षद्वीप अरब सागर में है, अंडमान निकोबार बंगाल की खाड़ी में स्थित हैं। सेकंड जो इसने पूछा है कि जो भारतीय उपमहाद्वीप किन देशों से मिलकर बना है, तो भारतीय उपमहाद्वीप में पांच देश हैं। मैंने आपको बताया था कि हम भारतीय जो उपमहाद्वीप है उसमें पांच देश मिलकर के उपमहाद्वीप का निर्माण करते हैं। तो ये देखिए, ये पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान है। इसमें पांच देश कौन कौन से हैं? पाकिस्तान एक नंबर पर यहाँ पर देखिए ये दिखाई दे रहा है आपको, पाकिस्तान है, ये भारत है, दो नंबर पर ये भारत है, फिर ये नेपाल है। देखिए ये नेपाल आपको ये भारत के ऊपर ये दिखाई दे रहा है, नेपाल है। नेपाल के बाद चलेंगे हम भूटान, ये भूटान है, ये आपको देखो ये, ये दिखाई दे रहा है भूटान है, ये भूटान है। और फिर ये बांग्लादेश है, ये बांग्लादेश। इस प्रकार ये पांच देश हैं, ये मिलकर के भारतीय उपमहाद्वीप का निर्माण करते हैं। अगला जो पूछा गया है कर्क रेखा, कर्क रेखा कौन कौन से राज्यों से गुजरती है? देखिए ये, ये कर्क रेखा है, ये आपको लाइन दिखाई दे रही है, डॉटेड ब्लैक लाइन है, ये कर्क रेखा है। इसके ऊपर देखिए ये, ये गुजरात है, ये गुजरात है और इसके बाद ये राजस्थान है, इसका जो कुछ हिस्सा नीचे देखिए आप राजस्थान है। फिर ये मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के बाद चलेंगे हम छत्तीसगढ़, ये छत्तीसगढ़ है। मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़ इसके ऊपर आता है। छत्तीसगढ़ के बाद झारखंड, ये झारखंड है, यहाँ से भी कर्क रेखा गुजरती है। झारखंड के बाद ये पश्चिमी बंगाल है, ये क्या है? पश्चिमी बंगाल है, यहाँ पर भी, यहाँ से भी कर्क रेखा गुजरती है। पश्चिमी बंगाल के बाद दो राज्य और रह गए हमारे, ये त्रिपुरा है और वो मिजोरम है, त्रिपुरा और मिजोरम। ये इस प्रकार ये आठ राज्य हैं। मैं फिर आपको फिर बता देता हूँ, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और ये पश्चिमी बंगाल और ये त्रिपुरा और मिजोरम, ये आठ राज्य हैं। अगला पूछा है मानचित्र कार्य में भारतीय का दक्षिणतम शीर्ष बिंदु क्या है? तो दक्षिणतम जो शीर्ष बिंदु है वो इंदिरा बिंदु है। ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, यहाँ पर बिल्कुल लास्ट में देखिए ये, ये इंदिरा बिंदु है, आपको दिखाई दे रहा है, ये बंगाल की खाड़ी में है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के ऊपर स्थित है। उसके बाद पूछा है इसने कि भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश, भारत का जो सबसे उत्तरी अक्षांश है वो है हमारा सैंतीस डिग्री छः मिनट। जो लास्ट जो लद्दाख का जो क्षेत्र है, यहाँ देखिए बिल्कुल टॉप में यहाँ सैंतीस डिग्री छः मिनट जो उत्तरी अक्षांश गुजरती है। तो ये हमने बता देना है कि भारत का जो सबसे उत्तरी अक्षांश है वो सैंतीस डिग्री छः मिनट है। फिर पूछा गया है हमारे मानचित्र में कि अंशों में भारत के मुख्य भूभाग का दक्षिणतम अक्षांश कौन सा है? तो दक्षिणतम जो अक्षांश देखिए बच्चों, ये दक्षिणतम अक्षांश है, ये कन्याकुमारी से यहाँ से गुजरता है, ये आठ डिग्री चार मिनट हमारा दक्षिणतम अक्षांश है। तो इस प्रकार ये दक्षिणतम आठ डिग्री चार मिनट है, ये दक्षिणतम अक्षांश ऐसे दिखा देना आपने, ऐसे लाइन लगा करके आपने दक्षिणतम अक्षांश लिख देना आठ डिग्री चार मिनट। उसके बाद पूछा है बच्चों भारत का सबसे पूर्वी और पश्चिमी देशांतर। देखिए भारत का सबसे पूर्वी, भारत का सबसे पूर्वी जो दिख, दिखाई दे रहा है आपको, ये इस भारत का सबसे पूर्वी अरुणाचल प्रदेश के बिल्कुल साथ से है। ये सत्तानवे डिग्री कितना है बच्चों, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट है, भारत का सबसे पूर्वी देशांतर है। फिर हम पश्चिम की ओर चलते हैं गुजरात की ओर। ये गुजरात का जो यहाँ से देशांतर गुजरता है वो आपका अड़सठ डिग्री सात मिनट है। ये अड़सठ डिग्री सात मिनट है और ये सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, ये हमारा देशांतरीय विस्तार है। ये हमारा मानचित्र कार्य ऐसे चल रहा है। आगे पूछता है सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य। सबसे लंबी जो तटरेखा देखिए यहाँ से लेकर चलते हैं हम और इस प्रकार ये चलते हैं तो ये गुजरात है। गुजरात की जो तटरेखा है वो सबसे लंबी तटरेखा, देखिए सबसे लंबी राज्यों में तो तटरेखा है जो समुद्र के साथ लगती है वो गुजरात राज्य की है। ये अपना नोट कर लेना है कॉपी में, मानचित्र में आपने यहाँ डिस्प्ले कर देना है कि गुजरात राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है। अगला पूछ रहा है मानचित्र का कार्य, भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जलसंधि। देखिए भारत के जो नीचे चलेंगे, ये भारत का नीचे देखिए श्रीलंका है, ये श्रीलंका है और ये भारत है, ये तमिलनाडु का क्षेत्र है, तमिलनाडु राज्य है। उसके बीच में जो आपको नीला दिखाई दे रहा है ये, ये जल संधि है और उस जल संधि का नाम है पाक जल संधि। क्या है ये? पाक जल संधि है जो श्रीलंका को भारत से अलग करती है। आपने यहाँ पर पाक जल संधि ऐसे लिख देना है बच्चों। फिर ये हमसे पूछता है भारत के केंद्र शासित क्षेत्र बताने हैं। जो केंद्र शासित मैंने बताया था आपको आठ हैं, कितने हैं? आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। देखिए ये ऊपर वाला हमारा जो ये है लद्दाख है, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है और ये जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश है। लद्दाख जम्मू कश्मीर, लद्दाख जम्मू कश्मीर। फिर हम चलते हैं ये हरियाणा के बीच में देखिए ये हरियाणा जिस तीन तरफ से घेरे हुए है, ये हमारा दिल्ली है जो हम भारत की राजधानी है, केंद्र शासित प्रदेश है, दिल्ली है, नई दिल्ली भी हम कह सकते हैं इसको, ये दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है। फिर ऊपर देखिए हरियाणा के ऊपर में चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश है। चार केंद्र शासित प्रदेश मैंने बता दिया आपको। फिर आगे चलते हैं, फिर ये देखिए दादरा नगर हवेली और दमन द्वीप, ये ये हमारे क्या हैं, ये केंद्र शासित प्रदेश हैं। पहले ये अलग अलग होते थे, दादरा नगर हवेली और दमन द्वीप अलग थे, अब इकट्ठा इनको एक ही केंद्र शासित प्रदेश में शामिल कर दिया गया है। यहाँ आपने दिखा देना है कि दादरा नगर हवेली और दमन द्वीप जो हैं ये केंद्र शासित प्रदेश हैं। ये दमन और द्वीप आपने ऐसे दिखा देना है। फिर हम दिखाते हैं लक्षद्वीप को। लक्षद्वीप देखिए ये लक्षद्वीप मैंने दिखा दिए, ये केंद्र शासित प्रदेश हैं। इस तरफ चलेंगे अंडमान निकोबार द्वीप समूह हैं जो केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसके अतिरिक्त एक और केंद्र शासित है, सात हो गए, आठवां जो केंद्र शासित प्रदेश है वो पांडिचेरी है। पंडुचेरी बोल देते हैं इसको, पांडिचेरी भी बोल देते हैं। ये तमिलनाडु में यहाँ पर देखिए ये पांडुचेरी है। ये इस प्रकार हमारे आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। ये हमारा पहला जो लेसन था 9th क्लास का वो पूरा हो गया है। और यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही है हमारी तो इसको आप लाइक ज़रूर कर देना और शेयर कर देना। और यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चों इसको सब्सक्राइब कर दो।
जो बच्चे भर्ती परीक्षाओं के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं, उनके लिए रिटन टेस्ट में ये जो मानचित्र कार्य है वो बहुत ही मददगार रहेगा। भारत के रेखा मानचित्र पर निम्नलिखित को दिखाएं तो फर्स्ट है पर्वत शिखर। जो पर्वत शिखर है उनको हमने दिखाना है भारत के मानचित्र पर। उससे पहले मैं कुछ इनके बारे में आपको डिटेल बता देता हूं। जो केटू है, पहला दिखाना है केटू। केटू जो पर्वत है इसका दूसरा नाम गॉडविन ऑस्टिन नाम से भी पुकारा जाता है। और ये जो केटू पर्वत है इसकी जो ऊंचाई है 8611 मीटर है। केटू पर्वत की ऊंचाई भी आ जाती है कई बार जीके के प्रश्नों में, तो आपने बता देना है कि 8611 मीटर जो पर्वत शिखर है ये केटू है और ये लद्दाख में है, इस केंद्र शासित प्रदेश में है, लद्दाख में है। उसके बाद कंचनजुंगा, कंचनजुंगा जो है ये सिक्किम राज्य में है, ये सिक्किम राज्य में है और भारत की हिमालय पर स्थित सबसे ऊंची चोटी है। ये भी प्रश्न नोट कर लेना कि भारत की सबसे ऊंची चोटी जो हिमालय पर्वत पर स्थित है वो कौन सी है, वो कंचनजुंगा है। इसकी जो हाइट है 8598 मीटर इसकी ऊंचाई है। इसकी ऊंचाई कितनी है बच्चों? 8598, बिल्कुल। अगला जो पूछा गया है नंगा पर्वत। ये जो नंगा पर्वत है ये जम्मू कश्मीर में है। ये नंगा पर्वत के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ऐसे आ जाता है कि नंगा पर्वत कहाँ है तो जम्मू कश्मीर में, और नागा पर्वत पूछ लेता है तो नागालैंड में है। नागा पर्वत नागालैंड में है और नंगा पर्वत जम्मू कश्मीर में है। यहाँ पर आपने ध्यान देना है इस चीज़ को। फिर पूछता है अनाईमुदी। अनाईमुदी एक चोटी है जो पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी जो है उसका नाम है अनाईमुदी। ये केरल राज्य में है, ये केरल राज्य में है और इसकी जो ऊंचाई है छब्बीस पिचानवे, दो हज़ार छः सौ पिचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुदी। ये आपने नोट कर लेना है अपनी कॉपी में। फिर पूछता है पठार। पठारों में क्या है? शिलोंग का पठार। जो शिलोंग का पठार है ये मेघालय में है, ये मेघालय में है शिलोंग का पठार है। ऐसा माना गया है कि जो शिलोंग का पठार है ये हमारा जो प्रायद्वीप पठार है उसी का एक भाग माना गया है। फिर पूछता है छोटा नागपुर का पठार। ये जो छोटा नागपुर का पठार है ये हमारे खनिज संसाधनों में धनी पठार है। ये जो पठार है ये चार स्टेटों में फैला हुआ है, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, उड़ीसा और कुछ छत्तीसगढ़ का जो क्षेत्र लगता है वो इसमें आता है। तो छोटा नागपुर का पठार दिखाना आ जाता है तो आपने इन चार स्टेटों में दिखाना है। मैं आपको दिखाऊंगा मानचित्र के ऊपर, पहले समझा देता हूँ। फिर पूछता है मालवा का पठार। जो मालवा का पठार है ये पूरी तरह लावा से बना हुआ है। ये हमारा जो प्रायद्वीप पठार है उसी का एक भाग है। फिर पूछता है बुंदेलखंड का पठार। जो बुंदेलखंड का पठार है ये मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में फैला हुआ पठार है।
अगला पूछा गया है थार मरुस्थल। ये जो थार मरुस्थल है ये भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है। भारत में ये राजस्थान के क्षेत्र में फैला हुआ है। जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर का जो इलाका है वहाँ पर थार मरुस्थल है। यहाँ वर्षा कम होती है। फिर पूछा है पश्चिमी घाट। जो पश्चिमी घाट है, हमारा जो दक्षिण का जो इलाका है उसका जो पश्चिमी तटीय प्रदेश है उसके साथ में एक पर्वत श्रृंखला है जो दीवार की भांति स्पष्ट है, वो पश्चिमी घाट कहलाती है। इसको सह्याद्री भी बोलते हैं इस पश्चिमी घाट को। फिर पूछता है लक्षद्वीप समूह। लक्षद्वीप समूह जो है वो हमारे अरब सागर में स्थित द्वीप समूह है जिनकी राजधानी कवरती है, वहाँ पर हमने दिखाएंगे। फिर पूछा गया है गंगा यमुना दोआब। गंगा यमुना दोआब जो है ये गंगा और यमुना नदी के बीच का भाग है। दो नदियों के बीच के भाग को दोआब कहा जाता है और गंगा यमुना नदी के बीच के भाग को गंगा यमुना दोआब कहते हैं। जो उत्तर प्रदेश का जो भाग है जहाँ पर गंगा और यमुना नदी जो मिलती हैं उससे पहले का जो भाग है वो दोआब है। फिर पूछा गया है कोरोमंडल तट। कोरोमंडल तट जो है वो तमिलनाडु में है। देखिए जो हमारा पूर्वी तटीय मैदान है उसको दो भागों में बांटा गया है। विशाखापट्टनम से ऊपर वाला जो भाग है उसको उत्तरी सरकार बोलते हैं, जबकि विशाखापट्टनम से नीचे का जो भाग है जो तमिलनाडु में फैला हुआ है उसको कोरोमंडल तट कहा जाता है। तो अब हम इनको मानचित्र पर दिखाते हैं। चलिए अपने मानचित्र की ओर चलते हैं। देखिए ये के टू है, ये यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये के टू है, लद्दाख क्षेत्र में है के टू। ये देखिए अच्छी प्रकार से ये के टू आपको दिखाई दे रहा है। तो आपने मैप लेकर के वहाँ पर इस तरह या दिखा देना है के टू। इसकी ऊंचाई 8611 मीटर है, ये लद्दाख में है। फिर है कंचनजंगा। कंचनजंगा जो है ये देखिए यहाँ पर सिक्किम में अलग से आपको दिखाई दे रहा है, सिक्किम राज्य है, यहाँ पर कंचनजंगा है। जो कंचनजंगा है इसकी ऊंचाई है 8598 मीटर, ये सिक्किम में देखो यहाँ पर ये कंचनजंगा है। फिर है नंगा पर्वत। नंगा पर्वत देखिए इस तरफ है जम्मू कश्मीर में, ये यहाँ पर आपको नंगा पर्वत देखिए, ये नंगा पर्वत है। फिर अनाईमुदी, हम दक्षिण की ओर चलते हैं, यहाँ केरल में देखिए ये अनाईमुदी है, ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुदी। इसकी ऊंचाई लिख दीजिए आप छब्बीस पिचानवे, दो हज़ार छः सौ पिचानवे मीटर ये अनाईमुदी की चोटी है। फिर है ये जो शिलोंग का पठार पूछता है, शिलोंग का पठार देखिए ये शिलोंग का पठार है, ये मेघालय है, यहाँ पर ये शिलोंग का पठार है। फिर देखिए छोटा नागपुर का पठार है, ये छोटा नागपुर का पठार देखिए, ये जो इलाका है ये, ये आपका छत्तीसगढ़ का है, पश्चिमी बंगाल का है, झारखंड का है और उड़ीसा का जो इलाका है, जो क्षेत्र है, ये छोटा नागपुर का पठार है। ये देखिए सारा आपने छोटा, इसको भारत का रूर प्रदेश भी बोलते हैं, रूर भी कहते हैं, इसको भारत का रूर कहा जाता है। मालवा का पठार देखिए, ये मालवा का पठार है, जो प्रायद्वीप पठार है, इसके ऊपर वाला जो भाग है ये मालवा का पठार है। ये यहाँ पर है देखिए, ये आपका मध्य प्रदेश के दक्षिण में और ये आपका महाराष्ट्र का जो इलाका है ये मालवा का पठार है।
फिर बुंदेलखंड का पठार, ये देखिए उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की जो सीमावर्ती इलाके हैं, यहाँ पर बुंदेलखंड का पठार आपने दिखा देना है। इस प्रकार बुंदेलखंड का पठार आप दिखा सकते हो। फिर थार मरुस्थल, थार मरुस्थल देखिए ये राजस्थान के इस तरफ पश्चिम में देखिए ये अलग से आपको दिखाई दे रहा है, राजस्थान का क्षेत्र है ये, जहाँ वर्षा कम होती है, ये थार मरुस्थल है। इस प्रकार आप इसको दिखा सकते हो थार मरुस्थल को। फिर पूछता है पश्चिमी घाट। देखिए पश्चिमी घाट है ये इस तट से तटीय मैदान है, उस तट के मैदान के तुरंत बाद जो है एक पर्वत श्रृंखला है जो यहाँ से विंध्याचल सतपुड़ा से यहाँ से स्टार्ट होती है और नीचे केरल तक चली जाती है। ये पश्चिमी घाट है। फिर पूछता है लक्षद्वीप समूह। लक्षद्वीप ये देखिए इस तरफ चलेंगे, ये अरब सागर है, यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रही है लक्षद्वीप समूह है। गंगा यमुना दोआब, फिर ऊपर चलते हैं, गंगा और यमुना नदी का जो क्षेत्र है उनके बीच का जो भाग है ये देखिए ये यम, गंगा नदी है और ये यमुना नदी है, इनके बीच का जो आपको दिखाई दे रहा है मैदानी भाग है ये दोआब क्षेत्र है, उपजाऊ प्रदेश होता है दोआब। फिर पूछता है कोरोमंडल, दक्षिण की ओर चलते हैं। कोरोमंडल ये तमिलनाडु का इलाका है, ये कोरोमंडल तट है। यहाँ पर एक चीज़ और बता देता हूँ, यहाँ पर शीत ऋतु में वर्षा होती है। कोरोमंडल तट ऐसा प्रदेश है, ऐसा तट क्षेत्र है जहाँ पर शीत ऋतु में वर्षा होती है। ये जो
मानचित्र कौशल में पूछा गया है, भारत के मानचित्र पर निम्नलिखित नदियों को चिन्हित कीजिए तथा उनके नाम लिखिए। पहला है गंगा। गंगा जो नदी है ये भारत की सबसे लंबी नदी है। इसकी जो लंबाई है वो 2525 किलोमीटर है। ये गंगोत्री हिमानी से निकल करके ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है।
दूसरा पूछा गया सतलुज नदी। ये सतलुज नदी है, ये मानसरोवर झील से निकलती है तिब्बत में, और मानसरोवर झील से निकल करके ये भारत में ये अपने पंजाब से बहती हुई फिर पाकिस्तान में चली जाती है। ये सतलुज नदी है, ये सिंधु नदी की प्रमुख सहायक नदियों में से एक है।
फिर पूछा है दामोदर नदी। ये जो दामोदर नदी है ये पश्चिमी बंगाल में बहती है। दामोदर नदी के आसपास काफ़ी कोयले के क्षेत्र हैं, कोयले की खाने हैं, जिस कारण से दामोदर नदी को काला सोना नदी के नाम से पुकारा जाता है। दामोदर नदी को पश्चिमी बंगाल का शोक भी कहते हैं। फिर पूछा गया है कृष्णा नदी। कृष्णा नदी जो है वो दक्षिण भारत की नदियों में से है। ये कृष्णा नदी पश्चिमी घाट से निकल करके और ये कोलेरू झील के नज़दीक ये है, बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। फिर हम दिखाते हैं नर्मदा नदी को। देखिए ये नर्मदा नदी है, ये अमरकंटक से निकलती है। अमरकंटक चोटी से निकल करके ये पश्चिम की ओर बहती है, एक भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है और ये फिर अंत में खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। इस नर्मदा नदी के ऊपर धुआंधार जलप्रपात है। ये भी आप ध्यान रखना कि धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है, नर्मदा नदी के ऊपर है। फिर इसके बाद ये तापी जो नदी है इसके बारे में बता देता हूँ। जो तापी नदी है और नर्मदा, ये दो ऐसी नदियाँ हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं। ये भरंस घाटी से होकर के बहती हैं और अंत में यह खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। फिर पूछा है महानदी। महानदी उड़ीसा की प्रमुख नदी है। ये जो महानदी है ये उड़ीसा की जीवन रेखा है और इसी के ऊपर विश्व का सबसे लंबा बांध है हीराकुंड बांध। इसके बारे में ये भी आपने नोट कर लेना है कि हीराकुंड बांध किस नदी पर है, तो महानदी के ऊपर है हीराकुंड बांध संबलपुर जिले में, और इसकी लंबाई चार दशमलव आठ किलोमीटर है। यह विश्व का सबसे लंबा बांध है। तो महानदी नदी भी जो है वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। फिर पूछा है दिहांग नदी। दिहांग नदी को भारत के मानचित्र पर हम दिखाते हैं तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। ब्रह्मपुत्र नदी का ही एक नाम दिया गया है दिहांग नदी। ब्रह्मपुत्र नदी की एक सहायक नदी के नाम से भी पुकारते हैं। ये अरुणाचल प्रदेश में है। फिर उसके बाद है भारत के रेखा मानचित्र पर निम्नलिखित झीलों को दिखाना है हमने। जो झील है उनके बारे में मैं बताता हूँ, फिर उसको दिखाएंगे मानचित्र के ऊपर। चिल्का झील। चिल्का जो झील है ये उड़ीसा में है। भारत की सबसे जो बड़ी खारे पानी की झील है वो चिल्का झील है। फिर है सांभर झील। सांभर झील जो है ये राजस्थान में है और यहाँ से काफ़ी मात्रा में नमक की प्राप्ति होती है सांभर झील से। फिर है बुलर झील। बुलर झील जो है ये जम्मू कश्मीर में है। ये मीठे पानी की झील है बुलर झील। फिर पूछा है इसने पुलिकट झील। पुलिकट झील जो है वो बंगाल की खाड़ी के साथ साथ हमारा जो पूर्वी तटीय पट्टी है, पूर्वी तटीय मैदान है, वहाँ पर आंध्र प्रदेश के तट के ऊपर ये पुलिकट झील है। तमिलनाडु से ऊपर की ओर चलते हैं आंध्र प्रदेश में तट के ऊपर, तो वहाँ पर पुलिकट झील है। ये पुलिकट झील जो है ये अनूप झील है, खारे पानी की झील है। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में है, ये विशाखापट्टनम के नज़दीक है कोलेरू झील। ये इस प्रकार ये हमारी झील और नदियाँ थी। अब इनको दिखाते हैं मानचित्र के ऊपर। पहला देखिए गंगा नदी। ये गंगा नदी देखिए आपको ये दिखाई दे रही है, ये नीले रंग की गंगा नदी मैंने यहाँ दिखा दी आपको। इस तरह आपने मानचित्र पर दिखा देना है गंगा नदी। ये गंगोत्री से निकल करके उत्तर प्रदेश से बहती हुई और अंत में यह बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। ये दूसरी तरफ से ब्रह्मपुत्र नदी इसमें आती है और वहाँ इसको किस नाम से पुकारते हैं, वहाँ इसको मेघना के नाम से पुकारा जाता है। फिर दिखाना है सतलुज नदी। ये सतलुज नदी देखिए, ये यहाँ पर तिब्बत में देखिए आप मानसरोवर झील है ये, और यहाँ से निकल करके ये पंजाब की तरफ आती है और पंजाब की तरफ से यहाँ से गुजरती हुई फिर पाकिस्तान में चली जाती है और फिर सिंधु नदी में मिल जाती है। ये सतलुज नदी है। फिर दिखाते हैं हम दामोदर नदी को। दामोदर जो नदी है देखिए, दामोदर नदी पश्चिमी बंगाल में है। देखिए ये दामोदर नदी, इस प्रकार आपने दिखा देना है दामोदर नदी को।
फिर है कृष्णा नदी। कृष्णा नदी देखिए, कृष्णा नदी यहाँ से पश्चिमी घाट से निकल करके और इस तरफ पूर्व की ओर बहती हुई ऐसे चलती है और ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ये हमारी कृष्णा नदी है। इस कृष्णा नदी के ऊपर नागार्जुन सागर बांध है। ये भी आप नोट कर सकते हो कि नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर है, कृष्णा नदी के ऊपर है। फिर हम दिखाते हैं नर्मदा नदी को। देखिए ये नर्मदा नदी है, ये अमरकंटक से निकलती है। अमरकंटक चोटी से निकल करके ये पश्चिम की ओर बहती है, भरंस घाटी से होकर गुजरती है और ये फिर अंत में खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। इस नर्मदा नदी के ऊपर है धुआंधार जलप्रपात है। ये भी आप ध्यान रखना कि धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है, नर्मदा नदी के ऊपर है। फिर इसके बाद पूछा तापी। तापी, इसको ताप्ती नदी भी बोलते हैं। यह भी मध्यवर्ती जो ऊंच भूमि है भारत की, वहाँ से निकल करके ये भी भरंस घाटी से बहती हुई फिर खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। ये तापी नदी है, ये नर्मदा नदी से कुछ छोटी नदी है। फिर हम दिखाते हैं महानदी को। ये महानदी देखिए, ये भी मध्य प्रदेश का छत्तीसगढ़ का जो ऊंच भूमि है, जो अमरकंटक का क्षेत्र है, वहाँ से निकलती है। अमरकंटक की जो चोटी है उससे महानदी निकलती है, नर्मदा नदी निकलती है और उस तरफ सोन नदी निकलती है। ये आपने नोट कर लेना है। तो महानदी यहाँ से निकल कर उड़ीसा में बहती हुई और फिर अंत में ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। फिर हम दिखाते हैं दिहांग। दिहांग हम चलते हैं अरुणाचल प्रदेश की ओर। ये ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है दिहांग नदी। यहाँ पर हमने दिखा देना, एक छोटी सी नदी है दिहांग नदी। फिर हम दिखाते हैं चिल्का झील। झीलों में देखिए चिल्का झील आप आइए पूर्वी तट के ऊपर, ये उड़ीसा में यहाँ पर देखिए अलग से दिखाई दे रही है, ये चिल्का झील है। फिर सांभर झील, अब राजस्थान की ओर चलते हैं। सांभर झील राजस्थान में देखिए यहाँ पर सांभर झील है। ये भारत की सबसे अधिक खारे पानी की झील है, जिसमें खारा पानी ज़्यादा यानी कि खारापन अधिक है। इस पानी में लवण ज़्यादा पाए जाते हैं दूसरी झीलों की अपेक्षा, और यहाँ नमक बनाया जाता है। राजस्थान में है सांभर झील। फिर है वुलर झील। जम्मू कश्मीर की ओर चलते हैं। वुलर झील देखिए यहाँ पर दिखा देनी है आपने, ये जम्मू कश्मीर में है। ये मीठे पानी की झील है वुलर झील। फिर दिखाते हैं हम पुलिकट झील। नीचे की ओर आ जाइए। पुलिकट झील दिखाने के लिए आप आंध्र प्रदेश का जो तटीय इलाका है तमिलनाडु से ऊपर की ओर हम दिखाते हैं पुलिकट झील। ये आंध्र प्रदेश के तट के ऊपर है, ये लेगुन झील है पुलिकट झील। फिर लास्ट में है कोलेरू झील। कोलेरू झील आप देखिए ये आंध्र प्रदेश में ही है। इससे पुलिकट झील से थोड़ा सा ऊपर ही जो मोड़ है भारत के मानचित्र में, इस मोड़ से थोड़ा सा ऊपर है कोलेरू झील। ये दोनों ही जो झील हैं कोलेरू और पुलिकट झील पूर्वी तट के ऊपर स्थित झीलें हैं।
इसमें पहले हम जलवायु के जो मानचित्र कार्य हैं वो करवाते हैं।
पूछा गया है कि 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र, जो 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले जो क्षेत्र हैं वो देश के उत्तर पूर्वी क्षेत्र हैं, जिसमें मेघालय है और दक्षिण की ओर चलेंगे तो केरला जो है, केरल का जो क्षेत्र है वो 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाला क्षेत्र में आता है। अब देखिए ये यहाँ पर ये 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, यहाँ पर आपने ऐसे दिखा देना है 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र। यहाँ एक चीज़ और समझा देता हूँ आपको कि यहाँ पर सघन वनस्पति पाई जाती है, यानी कि जो वन है वो गहरे सघन पाए जाते हैं यहाँ पर। उसके बाद पूछा है 20 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्र है। 20 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले जो क्षेत्र हैं वो देश के पश्चिमी जो इलाके हैं, जिसमें राजस्थान का थार मरुस्थल है, वहाँ पर 20 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है। इसके अतिरिक्त जो जम्मू कश्मीर का लेह लद्दाख का जो क्षेत्र है वहाँ पर भी 20 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है। तो ये दोनों ही क्षेत्र आप कौन सा ही दिखा सकते हो इन दोनों क्षेत्रों में से, एक तो राजस्थान का पश्चिमी क्षेत्र जहाँ पर बीस सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है, दूसरा जो जम्मू कश्मीर का है और लेह लद्दाख का जो क्षेत्र है वहाँ पर भी 20 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है। तो आपने इस प्रकार इसको दिखा देना है। तीसरा पूछा है भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून की दिशा। तो भारत में जो मानसून पवनें आती हैं उनकी दिशा दक्षिण पश्चिमी होती है और ये सबसे पहले केरल में एक जून में प्रवेश कर जाती हैं। तो ये जून का जो महीना है, जून के महीने में जो पहला सप्ताह होता है उसमें दक्षिण पश्चिमी मानसून पवनें प्रवेश करती हैं। देखिए इस प्रकार इनकी दिशा आपने दिखा देना है। ये दक्षिण पश्चिमी मानसून पवनों की ऐसे ये दिशा है। यहाँ पर एक चीज़ और बता देता हूँ, जब लौटता हुआ मानसून होता है तो उनकी दिशा उत्तर पूर्व हो जाती है। ये शीत ऋतु के दौरान है उत्तर पूर्व, और जब मानसून आता है ग्रीष्म ऋतु के बाद जब हिंद महासागर से भारत में, तो उनकी दिशा दक्षिण पश्चिमी होती है। तो ये आपने समझ लेना है। जलवायु के बाद हमारा जो अगला lesson है प्राकृतिक वनस्पति व वन्य जीव जंतु। तो प्राकृतिक वनस्पति व वन्य जीव जंतु में जो पूछा गया है, देखिए इसमें पूछा गया है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, यानी कि उष्णकटिबंधीय वर्षा के वन का जो क्षेत्र है वो हमने भारत के मानचित्र पर दिखाना है। तो उष्णकटिबंधीय वर्षा के जो वन हैं वो मैंने जहाँ पर बताया था कि 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है वो क्षेत्र उष्णकटिबंधीय वर्षा के वन आते हैं। इसमें देश के उत्तर पूर्वी इलाके दिखा सकते हो और इसमें आप जो हमारा पश्चिमी तटीय पट्टी है जिसमें कोंकण मालाबार का जो क्षेत्र है ये आप दिखा सकते हो कि जहाँ पर उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त देश के उत्तर पूर्वी इलाके भी हैं जहाँ पर उष्णकटिबंधीय वर्षा के वन पाए जाते हैं। इसमें ऐसे भी पूछा जा सकता है कि भारत में सदाबहार चौड़ी पत्ती वाले वनों का क्षेत्र दिखाएं, तो आपने यही क्षेत्र दिखा देना है। ये जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वाले वन हैं। इन्हीं वनों को चौड़ी पत्ती वाले वन भी कहते हैं। इनको सदाबहार वन भी बोलते हैं, इनको वर्षा वाले वन भी बोलते हैं, इनको चौड़ी पत्ती वाले वन भी कहा जाता है। ये सघन वन होते हैं। फिर पूछा गया है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। ये जो पर्णपाती वन है ये पिचहत्तर से 200 सेंटीमीटर के बीच वाले जो क्षेत्र हैं वहाँ पर ये वन पाए जाते हैं जहाँ वर्षा 200 से कम होती है। तो इसमें भारत का जो देखिए मध्यवर्ती इलाका है, ये पूरा भारत का मध्यवर्ती क्षेत्र है। यहाँ पर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में साल और सागौन प्रमुख वृक्ष पाए जाते हैं, ये भी आपने नोट कर लेना है। दूसरी तरफ उष्णकटिबंधीय वर्षा वाले जो वन थे उनमें प्रमुख जो वृक्ष पूछ लेता है तो उसमें याद रख लेना है रोजवुड, महोगनी, आबनुस, ये प्रमुख पेड़ पाए जाते हैं उनमें। फिर पूछा गया है दो जीव निश्चय भारत के उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी और पश्चिमी भागों में कोई दो दो आपने जीव मंडल निश्चय दिखाने हैं, दो उत्तर में, दो दक्षिण में, दो पूर्व में, दो पश्चिम में। तो उत्तर में आप दिखा देना ये जम्मू कश्मीर का दाची गांव, दाची गांव जम्मू कश्मीर में है और जिम कार्बेट उत्तराखंड में, आप ऐसे दिखा देना, ये दाची गांव दिखा देना, ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको। और जिम कार्बेट, ये कार्बेट देखिए आपको उत्तराखंड में यहाँ पर आपको दिखाई देगा, जिम कार्बेट उत्तराखंड में है। फिर है पश्चिम की ओर चलते हैं, पश्चिम में आपने दिखा देना है भरतपुर, भरतपुर में केवलादेव जीव मंडल निश्चय है। दूसरा है रणथंभौर, ये रणथंभौर है राजस्थान में। दोनों पश्चिम भारत के ये जीव निश्चय हैं। और फिर चलते हैं दक्षिण की ओर, दक्षिण में आप दिखा देना मन्नार की खाड़ी है, पेरियार है, पेरियार पेरियार देखिए ये केरला में है पेरियार, और मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु में जीवमंडल निश्चय है। तो ये आपने दक्षिण में दो दिखा देना है। फिर हम चलते हैं पूर्व की ओर, पूर्व की ओर चलेंगे तो यहाँ पर असम में काजीरंगा है। ये देखिए काजीरंगा एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पर आपने काजीरंगा दिखा देना है। काजीरंगा के बाद आप दूसरा मानस, ये भी असम में है मानस, ये आप दिखा देना है। सबसे लास्ट में इस तरफ काजीरंगा है पूर्व की ओर, उससे इस तरफ आ जाएंगे असम में ही, तो ये मानस है। मानस तथा काजीरंगा दोनों ही असम राज्य में हैं, ये देश के पूर्वी इलाकों में हैं, देश के पूर्वी भागों में हैं। तो इस प्रकार हमने ये क्या हो गए चार दूनी आठ, आठ हो गए, चारों दिशाओं में दो दो हैं तो आठ हमारे ये हमने दिखा दिए हैं। दो उत्तर में हैं, दो पश्चिम में दिखा दिए, दो दक्षिण में और दो पूर्व में हमने दिखा दिए। तो ये आज का मानचित्र कार्य था। नौवीं कक्षा का जो मानचित्र कार्य था वो हमने पूरा करवा दिया है। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।